हेलो गाइस, आज मैं आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूँ। हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, ठीक है, वो वेस्ट बंगाल से हैं। उन्होंने देखिए फोम टैंक जो है सस्ते जुगाड़ में बिल्कुल अपने घर पर बना लिया है। आप देखिएगा पूरा वीडियो को, ठीक है, आपको बहुत कुछ समझ में आएगा। तो इनके पास कंप्रेसर था, इन्होंने प्लास्टिक का जो 20 लीटर का पानी का जो केन आता है ना, उसमें इन्होंने फोम टैंक बनाया। इनको सिस्टम पूरा समझ में आ चुका था कि कैसे वो बनना है, ठीक है। बहुत आसान चीज़ है, बट ये है कि दिमाग लगाना पड़ता है, बस थोड़ा आदमी को जुगाड़ू बनना पड़ता है। तो देखिए उन्होंने जुगाड़ कितना अच्छा लगाया। अभी फॉर्म और बढ़ेगा। अभी जो है ना उन्होंने कंप्रेसर जो है थोड़ा कम खोला हुआ है, अब ये कंप्रेसर थोड़ा ज़्यादा खोलेंगे। तो देखिए अपने गाड़ी के लिए या आपका छोटा वॉशिंग सेंटर है उसके लिए तो ये बहुत अच्छा है। चाहे तो ये इसको थोड़े बड़े तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी सिलेंडर ले सकते हैं एलपीजी का या सीएनजी वाला, उसमें ये यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए इन्होंने थोड़ा सा शैम्पू डाला और वो देखिए अंदर उसके हलचल देखिए टैंक के अंदर कैसे हो रहा है, वाइब्रेशन हो रही है। वाइब्रेशन क्या हो रही है, वाइब्रेशन से फॉर्म जनरेट हो रहा है टैंक के अंदर, ठीक है। अभी ये उस साइड जाएँगे और ये प्रॉपर हमें दिखाएँगे तो ये किस तरीके से हो रहा है, ठीक। आप देखिएगा फॉर्मिंग अच्छी आ रही है, मतलब कि जो बाल्टी में आप पुराने तरीके से धोते हैं ना कि कपड़ा लिया बाल्टी में शैम्पू मारा, उससे बहुत बढ़िया है। अगर आप थोड़ा सा भी इसमें दिमाग लगाएँगे ना तो ये बन जाएगा। ये देखिएगा कितना अच्छा फॉर्म आ रहा है, ठीक है। और फॉर्म भी चिपक भी रहा है, जिससे आप आराम से कस्टमर की गाड़ी धो सकते हो, ठीक है। तो ये देखिएगा हमारे इंडिया में ऐसे ऐसे लोग हैं जो खाली बात को समझ के और चीज़ का इस्तेमाल करते हैं। ये देखिएगा इन्होंने, ये देखिए कितना शानदार तरीके से यूज़ कर रहे हैं। मुझे इनका जो आइडिया लगाना बहुत अच्छा लगा। हम लोग टैंक बना रहे हैं, हम लोग जो हमें कॉस्ट आ रही है वो ज़्यादा आ रही है, ठीक है। इस वजह से हम लोग टैंक बेचते हैं, लेकिन हमने तब भी बहुत सही रेट पे टैंक बेच रहे हैं। इन्होंने जो किया है, इन्होंने बहुत अच्छा जुगाड़ बनाया है। मैं इनका नंबर तो आप लोगों को डिस्क्लोज़ नहीं करूँगा, बट मैं आपको एक वीडियो मेरे लिए बनानी थी कि देखिए किस किस तरीके से लोग फोम टैंक को घर में भी बना सकते हैं। देखिए उनके पास खाली कंप्रेसर है, उन्होंने इसको घर पे ही बना डाला। ये देखिएगा अभी भी फॉर्म इसका जनरेट हो रहा है। तो गाइस मेरा यही उद्देश्य था आप लोगों के लिए वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। अगर आप भी बनाना चाहते हो तो घर पे आप बना सकते हो अपने छोटे कार वॉशिंग सेंटर के लिए। तो गाइस ये था। और गाइस अगर आपको फोम टैंक हमसे ख़रीदना होगा तो आप हमसे फोम टैंक ख़रीद सकते हो। मैं आपको हमारी और भी बहुत सारी वीडियोज़ हैं फोम टैंक की, वहाँ से आप ले सकते हो, ठीक है। अगर आपको कार की पॉलिश या tyre polish, shampoo या कुछ भी चाहिए होगा तो आप जो डिस्क्रिप्शन में हमने पूरी डिटेल डाली है, आप हमसे वहाँ से रेट लेके मुझे व्हाट्सअप ग्रुप में आप डिटेल में भेज सकते हो। हमारा व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक भी है, आप चाहो तो join हो सकते हो। Thank you so much guys. Everyone, ये जो है हमारा फोम टैंक है, ठीक है, आप देख लो।
आप लोग में से बहुत सारे लोग जो बनाते हैं या जिनको दिक्कत आ रही है उनको मैं समझा देता हूँ। ये हमें तीन बनाने हैं, ठीक है। एक एक तो हमें वाल ये वाला लगाना है, आधा इंची का वाल लगेगा इसमें, देख लो आधा इंची का वाल है, ये भी आधा इंची का है। ऊपर हमने एक कपलर लगाया हुआ है जिसमें पाइप लगेगा हमारा, ठीक है। अभी मैं आपको मोटा मोटा समझा देता हूँ। और एक वाल यहाँ लगेगा, ठीक है। इसमें भी ऐसा वाला ही सिस्टम लगेगा, ऐसा वाला इसमें भी, ठीक, ताकि पाइप लग सके। तो पाइप आप देख सकते हैं, जो सबसे ज़्यादा दिक्कत आ रही है कि नीचे से लोगों का फॉर्म नहीं आ रहा है, वो यहाँ से फॉर्म आएगा, ठीक है। ये इसमें आपको पाइप नहीं लगाना है, इसमें इस वाले में जो है ना, यहाँ से एयर आती है, ये जो पाइप है ये एयर का पाइप है, यहाँ से कंप्रेसर से एयर आएगी इसके अंदर। यहाँ आपको पाइप नहीं लगाना है, आपको पाइप वहाँ लगाना है जहाँ से एयर बाहर होगी। यहाँ से जो है एयर हमारा प्रेशर जो फॉर्म बन के निकल रहा है वो यहाँ से निकलता है। तो आपको क्या करना है, इसके ये जो है ना, इसके नीचे आपको पाइप लेके जाना है। कोई भी आप रबड़ का जो पाइप होता है ना छोटा वाला, वो बांध लीजिएगा अंदर, उसको टाइट से अच्छे से बांध लीजिएगा, वो यहाँ तक लेके जाइएगा आप, ठीक है। आप समझ रहे हैं मेरी बात को, यहाँ तक आपको पाइप लेके जाना है ताकि जो है वो पानी जो है पूरा फॉर्म जनरेट करके ऊपर को प्रेशर निकाले। आप लोग लोग गलती कर रहे हैं वो यहाँ करते हैं, ठीक है। और आपको ये जो नोज़ल है एक्स्ट्रा जो है, ये जो है एयर निकालने के लिए है। जब भी आप शैम्पू या पानी डालेंगे तो बहुत आसानी से डल जाएगा। और ये जो है आपको प्लास्टिक का चाहो तो आप ऐसा वाला भी, ऐसा वाला भी लगा सकते हो, ठीक है। ये हमने इसलिए लगाया हुआ है ताकि यहाँ से शैम्पू जो है अच्छी को ज़्यादा ज़्यादा चले जाए, ठीक है। ये देखिएगा हमने ये लगाया हुआ है, ये सिस्टम इस तरीके का है। तो इस तरीके से टैंक बन जाएगा आपका, ठीक है। ये बहुत आसान है, खाली आपको जो चेंजेस करना है जहाँ से फॉर्म निकलता है उसमें आपको नीचे पाइप लगाना है बस, वो भी पतला वाला बस। और ये जो एयर वाला है इसमें आपको कुछ नहीं करना है, कोई पाइप नीचे नहीं जाएगा इसमें, और ये ऐसे ही रहेगा ऊपर को। ये था मेरा वीडियो, अगर समझ में आएगा तो देख लीजिएगा।